नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप Google Pay से NFC पेमेंट कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको Google Pay में लॉग इन कर लेना है उसके बाद जो आपकी प्रोफाइल है प्रोफाइल में आप क्लिक करेंगे उपर उसके बाद नीचे आप स्क्रोल करेंगे तो यहाँ पे आपको Pay with Credit or Debit Card का Option दिखेगा इसमें आपको क्लिक करना है उसके बाद फिर से आपको नीचे स्क्रोल करना है यहाँ पे Add Credit or Debit Card दिख रहा है इसमें आप क्लिक करेंगे इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर add card दिख रहा है यह details आप पर डिंगे उसके बाद add card में आप ख्लिक करेंगे उसके बाद आपको अपना card जो frame दिख रहा है उस frame में लाना है ऐसे आप अपना card इस frame में ला सकते हैं वरना आप enter details manually करके भी अपनी details manually fill कर सकते हैं details दालने के बाद आपको save कर लेना है नीचे save का option दिख रहा है इसमाँ आप click करेंगे तो यह terms and conditions है इनको आपको पढ़ लेना है नीचे scroll करेंगे और accept and continue में आपको click कर लेना है उसके बाद connecting with your bank हो रहा है आपके registered mobile number पे एक OTP आएगी तो OTP को आपको यहाँ पर fill करना है यहाँ पर पहले आपको continue click कर लेना है call your bank या text message वो आपको select कर देना हम text message कर देंगे और continue में click कर देंगे yes autofill या फिर no thanks आप कर सकते हैं हम यहाँ पर autofill का option कर रहे हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारा card successfully add हो चुका है अब हमको payment कैसे करने है वो आपको बताते हैं सबसे पहले payment करने के लिए आपको back जाना है अपनी settings में चले जाना है phone की settings में phone की settings में हम जाएंगे यहाँ पर connections है connection आप click करेंगे तो NFC and contactless payment यहाँ पर on रहनी चाहिए अगर यह off होगी तो आप payment नहीं कर पाएंगे यहाँ पर से आपको इसको on कर लेनी है यह आप चाहें तो इसको यहाँ पर भी add कर सकते हैं shortcuts में add कर सकते हैं जैसे हमने यहाँ पर add किये payment करने से पहले आप इसको on off यहाँ पर से कर सकते हैं यहाँ पर से आपको इसको on कर लेनी है और simply अपना font tap करना है POS मसीब पर तो आपकी payment हो जाएगी और यहाँ पर जैसे हमारे दो cards add है जिस भी card से आप चाहते हैं कि इस card से payment हो उसको default set कर लेना आपने जैसे हम चाहते हैं कि access से हो तो access में click करना है उसके बाद set as default tap and pay card इसमां आप click कर लेंगे तो यह card हमारा default card में set हो चुका है कोई भी payment हम करेंगे तो इसी card से होगी इसके लिए आपको Google पर open करने की ज़रूरत भी नहीं है आप बस यहाँ से NFC on कर लेंगे NFC on कर लेंगे उसके बाद उस POS मसीन पर आप tap करेंगे तो आपके phone से payment हो जाएगी तो इस तरीके से आप Google पर इसे NFC payment कर सकते हैं अपना card add कर सकते हैं अगर आपका Google पर अकाउंट नहीं है तो link description में है वहां से आप अकाउंट open कर सकते हैं अगर वीडियो आपको informative लगी हो तो हमारी वीडियो को like ज़रूर करें और ऐसी ही Google पर related वीडियो देखने के लिए आप Google पर प्लेलिस्ट भी हमारी देख सकते हैं विलते हम लिए ऐसी ही informative वीडियो के साथ धन्यवान